Hello friends, welcome to L K Academy. I am Akash Mehta. आज हम डिस्कस करेंगे current affairs August fourth week के। Let's start with the first news. हमारी पहली न्यूज़ है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के रिगार्डिंग। मॉनेटरी पॉलिसी के ऊपर बहुत ही इम्पोर्टेंट न्यूज़ है और आज हम मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में कौन कौन होते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी क्या है और किस तरीके से वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करती है, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। मॉनेटरी पॉलिसी की जो टूल्स है, जो क्वांटिटेटिव टूल्स है, वो सभी के बारे में आज हम डिटेल में देखेंगे, बराबर ना? ओके फ्रेंड्स, चलो अभी ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी वो रिसेंट न्यूज़ के अंदर क्यों है? क्योंकि अभी रिसेंटली एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बैठी थी और उन्होंने कुछ चेंजेस किए हैं रेपो रेट के अंदर। रेपो रेट बढ़ाया है फिफ्टी बेसिस पॉइंट से और टोटल लास्ट तीन महीने के अगर मैं बात करूँ तो टोटल एक सौ चालीस बेसिस पॉइंट से रेपो रेट बढ़ा है, राइट। तो अभी ये रेपो रेट क्या है, क्यों इसको बढ़ाया गया है और ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का काम क्या है, उसके बारे में बात करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी वो हर दो महीने के अंदर बैठती है। Bi monthly monetary policy committee उसको बोला जाता है क्योंकि वो हर दो महीने बैठती है। और ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के अंदर टोटल छः मेंबर होते हैं और उसमें से तीन मेंबर आर बी आई से बिलोंग करते हैं और तीन मेंबर गवर्नमेंट से बिलोंग करते हैं, राइट। और ये छः मेंबर वो हर दो महीने बैठ के एक मॉनेटरी पॉलिसी बनाते हैं, राइट। और ये छः मेंबर के ये जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उसके चेयरमैन कौन होते हैं? जो आर बी आई के जो गवर्नर है वो उसके चेयरमैन रहते हैं। अभी कौन है? शक्तिकांता दास। तो आर बी आई के गवर्नर ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के चेयरमैन होते हैं। उसके अंदर छः मेंबर्स होते हैं। वो हर दो महीने बैठती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। किसके लिए? To prepare the monetary policy, to prepare the monetary policy, right. तो ये मॉनेटरी पॉलिसी को प्रिपेयर करने के लिए ये हर दो महीने बैठती है। अभी मॉनेटरी पॉलिसी क्यों बनाई जाती है? तो मॉनेटरी पॉलिसी बनाने का एक मेन उद्देश्य है आर बी आई का to control the inflation, to control inflation, inflation को कंट्रोल करने के लिए, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, राइट। ये मॉनेटरी पॉलिसी बनाई जाती है। तो अभी इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए आर बी आई कुछ टूल्स यूज़ करती होगी कि किस तरीके से वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जाए। तो आर बी आई दो टाइप के टूल्स को यूज़ करती है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए और उसमें से एक टाइप है क्वांटिटेटिव टूल्स और एक क्वालिटेटिव टूल्स।
Tools to control inflation. उसमें दो टाइप के टूल्स हैं, एक क्वांटिटेटिव टूल्स, एक क्वांटिटेटिव टूल्स और दूसरा है क्वालिटेटिव, राइट। दो टाइप के टूल्स होते हैं, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि भाई कौन से क्वांटिटेटिव टूल्स को यूज़ करके आरबीआई वो मॉनेटरी पॉलिसी को बनाती है और इन्फ्लेशन को कंट्रोल करती है, राइट। इन्फ्लेशन को कंट्रोल करती है, बराबर ना। इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन दोनों को कंट्रोल करती है, राइट। तो इसके बारे में बात करते हैं। अभी ये इन्फ्लेशन क्या होता है, इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन क्या होता है, सबसे पहले तो इसके बारे में बात करते हैं कि इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन क्या होता है। तो एक सबसे बेसिक अगर मैं इन्फ्लेशन के बारे में बोलूँ कि इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन को मेज़र करने के लिए एक इंडेक्स लॉन्च किया जाता है, C P I, consumer price index. Consumer price index ये एक टूल है जो इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन को मेज़र करता है। अब ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर क्या होता है कि इस कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर जो चीज़ें जो चीज़ें जो गुड्स और सर्विसेज हम डोमेस्टिकली बनाते हैं वो कंज्यूमर को कितने प्राइस में पड़ती है। फॉर एग्जांपल ये अगस्त महीना चल रहा है, अगस्त दो हज़ार इक्कीस की बात करूँ तो अगस्त दो हज़ार इक्कीस में कुछ listed products, goods and services जो इंडिया के अंदर प्रोड्यूस होते हैं और वो इंडिया के कस्टमर्स को, इंडिया के जो कंज्यूमर्स हैं उनको उनका कितना प्राइस देना पड़ता है। फॉर एग्जांपल अभी टोटल मिला के सभी जो गुड्स एंड सर्विसेज जो इंडिया के अंदर प्रोड्यूस हो रहे हैं और उस गुड्स एंड सर्विसेज को कंज्यूमर को कितना लेने के लिए कंज्यूमर को कितना प्राइस पे करना पड़ता है, फॉर एग्जांपल सौ रुपया अगस्त दो हज़ार इक्कीस के अंदर। और वही चीज़ों को कंज्यूम करने के लिए कंज्यूमर को अगस्त दो हज़ार बाईस के अंदर अगस्त दो हज़ार बाईस के अंदर उसी चीज़ों को लेने के लिए एक सौ छः रुपया अगर पे करना पड़ता है तो इन्फ्लेशन कितना बढ़ा फ्रेंड्स, सिक्स परसेंट बढ़ा। मतलब ये महंगाई कितनी बढ़ी, छः परसेंट बढ़ी। और ये महंगाई बढ़ती है तो इसको बोलते हैं इन्फ्लेशन। अगर यही चीज़ जो सौ रुपये में मिलती थी अगस्त दो हज़ार इक्कीस के अंदर, अगर वो चीज़ अगस्त दो हज़ार बाईस के अंदर वो नाइन्टी फोर रुपीज़ हो जाती तो ये डिफ्लेशन होता, चीज़ें सस्ती होने लगी, बराबर, चीज़ें सस्ती होने लगी, बराबर, तो ये डिफ्लेशन रहता है, राइट, ओके। और ऐसा नहीं है कि भाई नेगेटिव में होगा तभी डिफ्लेशन। फॉर एग्जांपल ये जो मॉनेटरी पॉलिसी हम बैठाते हैं, ये मॉनेटरी पॉलिसी का टारगेट रहता है कि हर साल हर साल जो कंज्यूमर के एंड के ऊपर जो चीज़ें मिलती है उसके दाम दो परसेंट से लेके दो परसेंट से लेके छः परसेंट के बीच में बढ़ने चाहिए, दो परसेंट से लेके छः परसेंट के बीच में बढ़ने चाहिए, बराबर। मतलब छः परसेंट से ज़्यादा नहीं बढ़ने चाहिए और दो परसेंट से कम नहीं बढ़ने चाहिए, राइट। तो मतलब यहाँ पे जो चीज़ अगस्त दो हज़ार इक्कीस के अंदर हंड्रेड रुपीज़ में मिल रही है, वो अगस्त दो हज़ार बाईस के अंदर मिनिमम कितने रुपीज़ में मिलने चाहिए, वन ज़ीरो टू रुपीज़ में। मतलब एक साल का यहाँ पे इतना मिनिमम बढ़ोतरी होनी ही चाहिए, क्योंकि अगर उससे कम प्राइस बढ़ेगी तो जो जो मैन्युफैक्चर होगा उसको तो नुकसान होगा, राइट। तो इन्फ्लेशन का रेंज कितना रखा जाता है मॉनेटरी पॉलिसी के द्वारा, टू परसेंट से लेके सिक्स परसेंट। मतलब चीज़ों के दाम एक साल के अंदर मिनिमम टू परसेंट बढ़ने चाहिए और मैक्सिमम कितने बढ़ने चाहिए, सिक्स परसेंट, इतना ही इन्फ्लेशन रहना चाहिए। अगर टू परसेंट से कम चीज़ों के दाम बढ़ते हैं, बराबर ना, तो उसको डिफ्लेशन बोलते हैं, क्योंकि वो मतलब महंगाई एकदम एकदम चीज़ें बहुत सस्ती मिलने लगती है, बराबर ना, ओके। और छः परसेंट से ज़्यादा महंगाई होगी फिर भी वो इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं है। तो इन्फ्लेशन को कहाँ पे रखना है, टू परसेंट से लेके छः परसेंट के बीच में रखना है, राइट। तो ये पूरा जो मॉनेटरी पॉलिसी है ना, इस इन्फ्लेशन रेंज को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे इसको मॉनेटरी पॉलिसी बनाई जाती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा। ओके फ्रेंड्स, तो अभी टारगेट पता चला कि मॉनेटरी पॉलिसी क्यों बिठा क्यों बनाई जाती है और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्यों बिठाई जाती है। ओके फ्रेंड्स, बराबर। ओके, अभी ये मॉनेटरी पॉलिसी का सबसे पहला टूल कैश रिजर्व रेशियो के बारे में देखते हैं। Cash reserve ratio C R R, cash reserve ratio, right, C R R. अब ये कैश रिजर्व रेशियो क्या होता है कि फॉर एग्जांपल कि बैंक के पास बैंक के पास डिपॉजिट है सौ करोड़ रुपया की, बैंक के पास डिपॉजिट है सौ करोड़ रुपया की, और for example C R R four percent है। फॉर एग्जांपल C R R कितना परसेंट है, फोर परसेंट है। तो एक cash reserve ratio four percent है, मतलब बैंक के पास जितनी भी डिपॉजिट होगी उसमें से C R R cash reserve ratio, मतलब कैश रिजर्व में कितना रखना पड़ेगा, सौ का फोर परसेंट मतलब फोर करोड़। अब ये फोर करोड़ बैंक कहाँ पे रखेगी, आर बी आई के पास रखेगी। और आर बी आई ये बैंक के फोर करोड़ अपने पास रखेगी ना, तो उसके लिए आर बी आई बैंक को कोई भी इंटरेस्ट नहीं देने वाली है, आर बी आई बैंक को इंटरेस्ट नहीं देने वाली है, बराबर ना। इंटरेस्ट बैंक को नहीं मिलता है। जो कैश रिजर्व रेशियो में जो डिपॉजिट बैंक आर बी आई के पास रखती है रिजर्व कैटेगरी के अंदर, तो उसके ऊपर आर बी आई उसको कोई भी इंटरेस्ट नहीं देती है, राइट। तो इतनी चीज़ें आपको सी आर आर के अंदर याद रखनी है, बराबर। कैश रिजर्व रेशियो कि बैंकों के पास जितनी डिपॉजिट होती है उसमें से उसको एक्स परसेंट, जो सी आर आर का जो भी रेट चलता है, अभी फोर पॉइंट फिफ्टी परसेंट चल रहा है, अभी कैश कैश रिजर्व रेशियो कितना चल रहा है, फोर पॉइंट फिफ्टी परसेंट। तो बैंकों के पास जितनी भी डिपॉजिट है उसका फोर पॉइंट फिफ्टी परसेंट उसको आर बी आई में जमा करवाना होता है, राइट। अभी ये डिपॉजिट मतलब अभी देखो बैंक के अंदर दो टाइप की डिपॉजिट होती है, एक तो करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट के अंदर और एक एफ डी आर डी के अंदर, एक एफ डी आर डी के अंदर। अभी फॉर एग्जांपल अगर मैं फ्राइडे टू फ्राइडे सात दिन की बात कर लूँ तो बैंक के अंदर ये सात दिन के अंदर फॉर एग्जांपल सेवेंटी रुपीज़ जमा हुए और ten rupees current account saving में से विड्रॉ हुए, बराबर ना। अगर एफ डी आर डी की बात करूँ तो सिक्सटी फाइव रुपीज़ जमा हुए और एफ डी आर डी के अंदर इसी सात दिन के अंदर पाँच रुपीज़ विड्रॉ हुए। तो बैंक के अंदर भी total current account saving account में कितना पैसा रहेगा, साठ रुपया, और एफ डी आर डी के अंदर कितना पैसा रहेगा, यहाँ पे भी साठ रुपया रहेगा। तो यहाँ पे देखो अगर मैं बैंक की डिपॉजिट की बात करूँ तो डिपॉजिट बैंक में कितना हुआ ये सात दिन के अंदर वन थर्टी फाइव रुपीज़, लेकिन ये वन थर्टी फाइव का फोर परसेंट यहाँ पे नहीं मेंटेन किया जाता। फोर परसेंट किसका मेंटेन किया जाता है, इसका sixty plus sixty one twenty का, sixty plus sixty one twenty का। अब ये सिक्सटी प्लस सिक्सटी क्या है, आप करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट को ऐसा बोल सकते हैं कि डिमांड डिपॉजिट है। डिमांड डिपॉजिट, डिमांड डिपॉजिट क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये ऐसे अकाउंट्स है कि जहाँ पे पैसा रखा है कि वो आप कभी भी डिमांड कर सकते हो, राइट। और एफ डी आर डी को आप ऐसा बोल सकते हैं कि भाई ये टाइम डिपॉजिट है, टाइम डिपॉजिट, क्योंकि ये यहाँ पे जो पैसा रखा है आपको वो पर्टिकुलर टाइम पे ही वो मैच्योर होने वाला है। आप बीच में से उसको निकलवा सकते हो लेकिन आपको पेनल्टी पे करनी पड़ेगी। तो मैं करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट को डिमांड डिपॉजिट और एफ डी आर डी को टाइम डिपॉजिट बोल सकता हूँ, हाँ बोल सकते हैं। और जो आपके लिए डिपॉजिट है वो बैंक के लिए क्या होती है, आपने डिपॉजिट रखी है बैंक के पास तो बैंक के लिए तो वो लायबिलिटी होगी ना। तो बैंक के लिए डिमांड डिपॉजिट क्या होती है, डिमांड लायबिलिटी, और बैंक के लिए टाइम डिपॉजिट क्या होती है, टाइम लायबिलिटी। तो ये डिमांड ये डिमांड लायबिलिटी है और ये टाइम लायबिलिटी है बैंक के लिए, राइट। लेकिन ये तो डिपॉजिट करवाई हुई और ये विड्रॉ विड्रॉ करवाई हुई, ये ये डिपॉजिट करवाई हुई और ये विड्रॉ करवाई हुई, लेकिन ये नेट डिमांड लायबिलिटी है और ये नेट टाइम लायबिलिटी है। तो अगर मैं उसको कंबाइन बोलूँ तो क्या हो जाएगा, ये sixty plus sixty one twenty क्या हो जाएगा, net demand and time liability, net demand and time liability. तो ये जो सी आर आर जो मेंटेन होता है ना फोर परसेंट, अभी जो फोर पॉइंट फिफ्टी परसेंट, तो फोर पॉइंट फिफ्टी परसेंट किसका, four point fifty percent of N D T L का, net demand and time liability का। समझ में आया फ्रेंड्स, बराबर ना? ओके, हमारा नेक्स्ट टूल है, ओके, तो सी आर आर में समझ में आया फ्रेंड्स? ओके, अभी नेक्स्ट टूल पढ़ते हैं S L R, statutory liquidity ratio. हमारा सेकंड टूल है S L R, statutory liquidity ratio. अब ये एस एल आर क्या है, तो bank should maintain X percent of X percent of N D T L in liquid form, in liquid form. अब ये लिक्विड फॉर्म मतलब क्या होता है, और ये एस एल आर के अंदर जो बैंक मेंटेन रखती है ना, वो सभी चीज़ वो बैंक अपने पास ही रखती है। सी आर आर के अंदर जो बैंक मेंटेन रखती थी कैश, वो कहाँ पे रखती थी, आर बी आई के पास। लेकिन एस एल आर में जो भी चीज़ मेंटेन रखी जाती है बैंक के द्वारा, वो बैंक अपने पास ही रखती है, बराबर। अभी यहाँ पे बैंक को ये X percent of N D T L, मतलब उसकी जो net demand and time liability है उसका एक्स परसेंट उसको मेंटेन रखना पड़ता है कि कौन से फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में, कैश में नहीं, लिक्विड फॉर्म में। अभी लिक्विड फॉर्म मतलब क्या होता है, लिक्विडिटी किसको बोलते हैं कि जो भी एसेट आप इजीली कैश में कन्वर्ट कर सकते हो उसको लिक्विड एसेट बोला जाता है, बराबर ना। तो बैंक के पास लिक्विड एसेट कौन कौन से हो सकते हैं, तो बैंक के पास जो भी कैश के फॉर्म में पैसा पड़ा है, बैंक के पास जो गोल्ड के फॉर्म में पैसा पड़ा है, क्योंकि गोल्ड गोल्ड को बैंक बेच के इजीली कैश में कन्वर्ट कर पाएगी। फिर बैंक के पास जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी, जो ट्रेजरी बिल पड़ा है, वो भी आप किसी को बेच के तुरंत पैसा कन्वर्ट कर सकते हो। फिर बैंक के पास जो अच्छी कंपनी के बॉन्ड्स वगैरह जो पड़े हैं, बराबर, तो ये सब लिक्विड फॉर्म वाली उसकी एसेट्स है, बराबर। तो बैंक को अपने एसेट्स में से एन डी टी एल में से कुछ परसेंट लिक्विड फॉर्म में रखने पड़ते हैं, राइट, ओके। अभी ये सब क्यों मेंटेन करना पड़ता है वो मैं आपको समझाता हूँ, राइट। लेकिन आपको पता चला कि भाई लिक्विड फॉर्म में क्या क्या रखना पड़ता है, तो cash, treasury bill, government security bond, इस हाँ, तो बैंक के पास जितनी भी ये चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल सौ करोड़ का एन डी टी एल, उसमें से अट्ठारह करोड़ की ये चीज़ें उसको अपने पास रिजर्व में रखनी पड़ती है in the form of the S L R. और अभी एस एल आर कितना चल रहा है, एटीन परसेंट, मतलब एस एल आर eighteen percent चल रहा है, मतलब फॉर एग्जाम्पल बैंकों का एन डी टी एल सौ करोड़ का है तो उसमें से बैंकों को अट्ठारह करोड़ की ये जो अपनी एसेट्स है, अपनी जो डिपॉजिट्स है, जो लिक्विड फॉर्म में है, उसको अपने पास मेंटेन रखनी पड़ती है, बराबर ना। अभी उसको क्यों रखना पड़ता है हम बाद में डिस्कस करेंगे, ओके फ्रेंड्स। तो ये एस एल आर होता है। एस एल आर भी कितना चल रहा है, अट्ठारह परसेंट, जहाँ पे बैंक को अपने deposits N D T L X percent of N D T L वो लिक्विड फॉर्म में रखना पड़ता है, ओके। अभी मैं सी आर आर और एस एल आर की बात करूँ तो सी आर आर और एस एल आर वो दोनों एक एक्ट के अंडर में मेंटेन किए जाते हैं। सी आर आर जो बैंक को मेंटेन करना पड़ता है वो R B I act nineteen thirty four के अंडर में, R B I act nineteen thirty four के अंडर में मेंटेन करना पड़ता है। और एस एल आर जो बैंक को मेंटेन करना पड़ता है वो banking regulation act banking regulation act nineteen forty nine के अंडर में मेंटेन करना पड़ता है, बराबर ना। सी आर आर अभी रिसेंटली four point fifty percent चल रहा है और एस एल आर अभी एटीन परसेंट चल रहा है, बराबर ना। और ये सी आर आर और एस एल आर मेंटेन क्यों करना पड़ता है, तो एक उसका उपयोग है बैंक रन को प्रोटेक्ट करने के लिए। अभी बैंक रन क्या होता है, तो बैंक रन एक ऐसी सिचुएशन कि एक ऐसा टाइम कि जब हर एक डिपॉजिटर बैंक के पास दौड़ते दौड़ते अपने डिपॉजिट को विड्रॉ करवाने के लिए आए। तो ये ऐसी सिचुएशन कब होती है? जब मार्केट में ऐसी अफवाह फैल जाती है कि ये पर्टिकुलर बैंक बंद होने वाला है। फॉर एग्जांपल हम चलो बोल देते हैं कि भाई आई सी आई सी आई बैंक बंद होने वाला है, तो आई सी आई सी आई के बैंक के जो सभी डिपॉजिटर्स है वो अपनी डिपॉजिट लेने के लिए, विड्रॉ करवाने के लिए आएंगे, राइट। अभी for example I C I C I bank के पास टोटल सौ करोड़ की डिपॉजिट थी, सौ करोड़ की डिपॉजिट थी, उसमें से उसने C R R cash reserve ratio के फॉर्म में चलो चार परसेंट अगर माने तो चार करोड़ रखे हैं आर बी आई के पास, और एस एल आर में उसने अपने पास जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी, गोल्ड, कैश वगैरह उसके फॉर्म में टोटल एटीन करोड़ को उसको उसने डिपॉजिट मतलब साइड में रखा है। और तो अभी मुझे बताओ कि बाकी के सेवेंटी एट करोड़ वो आई सी आई सी आई बैंक ने कहाँ पे घुमा दिए होंगे? लोन के अंदर घुमा दिए होंगे। उसके पास डिपॉजिट सौ करोड़ रुपया थी, चार करोड़ रुपया आर बी आई के पास जमा करवाया सी आर आर के फॉर्म में, एटीन करोड़ रुपये एस एल आर अपने पास रखा और बाकी के सेवेंटी एट करोड़ उसने लोन में दे दिए होंगे, राइट। अभी फॉर एग्जांपल एक ऐसी सिचुएशन के जब उसको पता चला कि भाई सब सभी डिपॉजिटर को पता चला कि भाई आई सी आई सी आई बैंक बंद होने वाला है, तो ये सौ करोड़ के डिपॉजिट लेने के लिए वो लोग आएंगे एक ही साथ एक ही टाइम पे। लेकिन बैंक के पास तो कितना पड़ा है, बैंक ने बैंक ने जो अपना उसमें से सेवेंटी एट करोड़ तो लोन दे दिया सभी लोगों को, थर्ड पार्टी को, तो बैंक के पास तो अभी पड़ा कितना है लोगों को देने के लिए, ये इतना ही पैसा पड़ा है। सी आर आर और एस एल आर में जो इसने मेंटेन किया था बाईस करोड़ रुपया, वही वो एट that point जब डिपॉजिटर्स एक साथ पैसा विड्रॉ करवाने के लिए आएंगे तब बैंक वो सौ करोड़ में से मैक्सिमम कितना दे पाएगा उनको, इंस्टेंट ट्वेंटी टू करोड़ जो उन्होंने सी आर आर और एस एल आर में मेंटेन करवाया था, राइट। तो इसके लिए C R R S L R maintain किया जाता है कि जब भी कोई ऐसी सिचुएशन आए तो बैंक इमरजेंसी कंडीशन में ये लोगों को पैसा प्रोवाइड कर सके। आपने सुना होगा कि भाई फॉर एग्जांपल कोई बैंक की ऐसी सिचुएशन है तो आर बी आई ने बोल दिया होता है कि भाई सभी डिपॉजिटर्स को मैक्सिमम फोर्टी थाउजेंड मिलेगा, फिफ्टी थाउजेंड मिलेगा, भले उनकी डिपॉजिट फाइव लाख हो, क्योंकि बैंक के पास पैसा ही नहीं होता, लेकिन और, और सभी डिपॉजिटर्स को देना होता है ना थोड़ा थोड़ा पैसा। ओके फ्रेंड्स, तो इसके लिए ये बैंक रन के अगेंस्ट में प्रोटेक्शन देता है C R R S L R, बराबर ना। ओके, उसके अलावा इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए भी ये यूज़ किया जाता है। अभी इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए मतलब उसको किस तरीके से इसका यूज़ किया जाता है वो समझते हैं, बराबर ना। आपको यहाँ तक तो पता चला ना फ्रेंड्स। ओके, चलो एक दो सिचुएशन समझते हैं। एक सिचुएशन नंबर एक है और एक सिचुएशन नंबर दो है, और बैंक है एस बी आई, बराबर ना। और एस बी आई के पास लोन देने के लिए amount, loanable amount loanable amount S B I के पास सिचुएशन नंबर एक के अंदर सौ करोड़ रुपया है और लोनेबल अमाउंट एस बी आई के पास इन सिचुएशन नंबर दो के अंदर दो सौ करोड़ रुपया है, बराबर ना। अभी यहाँ पे एस बी आई के पास ज़्यादा कम पैसा पड़ा है लोन देने के लिए, लोन देने के लिए कम पैसा पड़ा है तो वो क्या करेगा, अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ा देगा, फिफ्टीन परसेंट कर देगा। अभी इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होगा तो सौ करोड़ की लोन तो जाएगी नहीं क्योंकि कस्टमर ही कम आएंगे। फॉर एग्जांपल अस्सी करोड़ की लोन उसकी जाएगी। अगर मैं दूसरी सिचुएशन की बात करूँ तो यहाँ पे लोन देने के लिए योग्य अमाउंट एस बी आई के पास ज़्यादा है तो वो क्या करेगा, इंटरेस्ट रेट कम कर देगा। तो जैसे इंटरेस्ट रेट कम होगा तो उसमें से कस्टमर भी लोन लेने के लिए ज़्यादा आएंगे। तो फॉर एग्जांपल दो सौ करोड़ में से एक सौ नब्बे करोड़ की लोन एस बी आई की चली जाएगी। तो यहाँ पे मुझे बताओ कि अगर मैं अस्सी करोड़ का फिफ्टीन परसेंट भी गिन लूँ तो यहाँ पे एस बी आई को कितना इंटरेस्ट मिलेगा, टोटल इनकम एस बी आई की कितनी होगी, बारह रुपया, और यहाँ पे कितनी होगी, नाइनटीन रुपीज़, राइट। इनकम होगी बारह रुपया, यहाँ पे होगी नाइनटीन। अभी फॉर एग्जांपल मैं एस बी आई का एक्सपेंडिचर मानूँ कि सैलरी देना वगैरह वगैरह, तो ग्यारह रुपया है और यहाँ पे भी सेम एक्सपेंडिचर होगा, तो यहाँ पे प्रॉफिट कितना होगा, वन रुपीज़, और यहाँ पे प्रॉफिट कितना होगा, एट रुपीज़। तो यहाँ पे उसने इंटरेस्ट रेट को कम कर दिया लोन का, फिर भी उसको प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा है। यहाँ पे इंटरेस्ट रेट को ज़्यादा रखा था लोन का, राइट, फिर भी उसको प्रॉफिट कम हो रहा है, राइट। तो ये एक्चुअली दो सिचुएशन है कि जहाँ पे एस बी आई के पास लोनेबल अमाउंट यहाँ पे कम है और यहाँ पे लोनेबल अमाउंट ज़्यादा है। अभी लोनेबल अमाउंट यहाँ पे कम क्यों है, अभी मुझे बताओ कि एस बी आई के पास तो फॉर एग्जांपल पाँच सौ करोड़ रुपीस है, फॉर एग्जांपल पाँच सौ करोड़ रुपीस के डिपॉजिट है, लेकिन लोनेबल अमाउंट कम कैसे हो सकता है कि जब हम सी आर आर और S L R, C R R और एस एल आर वो ज़्यादा रखेंगे, रिजर्व में पैसा ज़्यादा रखेंगे, यहाँ पे आर बी आई के अंदर ज़्यादा पैसा डिपॉजिट करेंगे, यहाँ पे अपने पास पैसा ज़्यादा रखेंगे रिजर्व में, तो बैंक को लोन में घुमाने के लिए पैसा कम रहेगा ना। तो यहाँ पे लोनेबल अमाउंट कम कैसे रहेगा कि जब सी आर आर और एस एल आर ज़्यादा रहेगा तब, राइट। और यहाँ पे लोनेबल अमाउंट ज़्यादा कैसे रहेगा कि जब सी आर आर और एस एल आर कम रहेगा तब, राइट। अभी ये कैसे कब किया जाता है, तो ये सिचुएशन नंबर वन है ना, जब मार्केट में प्याज वन फिफ्टी रुपीज़ पर केजी मिलता है ना तब ये आ, किया जाता है। और situation number situation number two कब किया जाता है, तो जब मार्केट मार्केट में प्याज है ना फाइव रुपीज़ पर केजी जब मिलता है ना तब ये किया जाता है। अभी ये कैसे, मुझे बताओ कि मार्केट में ओनियन का price one fifty rupees पर केजी कब हो जाता है, जब उसकी डिमांड बढ़ जाती है। डिमांड कब बढ़ जाती है, जब लोगों के पास पैसा ज़्यादा होता है। पैसा बढ़ता है तो आर बी आई क्या करती है, पैसे को वापस खींचती है, राइट। तो वापस कब खींचना, वा, वापस कैसे खींचेगा, वो वापस थोड़ी मांगता है। वापस कैसे खींचा खींचा जाता है कि बैंकों को लोन लोन देने के लिए अमाउंट ही बैंक के पास कम की जाती है। तो बैंकों को लोन देने के लिए अमाउंट कब कैसे कम की जाती है, जब आर बी आई बोले कि भाई आप सी आर आर और एस एल आर ज़्यादा मेंटेन रखो, C R R S L R ज़्यादा मेंटेन रखो, तो आपके पास लोन देने अमाउंट कम रहेगी और आप फिर आपको लोन महंगी करनी पड़ेगी, और आप महंगी लोन करोगे तो अल्टीमेटली कस्टमर लोन नहीं लेंगे तो उनकी डिमांड कम हो जाएगी। ये सिचुएशन होती है। और आ, उसका ही उल्टा सिचुएशन कि जब मार्केट के अंदर प्याज एकदम सस्ता हो जाता है। सस्ता क्यों होता है? क्योंकि उसकी डिमांड नहीं होती, लोगों के पास पाँच रुपया भी खरीदने के लिए नहीं होता, तो मार्केट में पैसा प्रोवाइड करवाना पड़ता है। मार्केट में पैसा प्रोवाइड करने के लिए आरबीआई क्या कहती है बैंकों को, भाई आप C R R S L R कम मेंटेन रखो, लोगों को लोन ज़्यादा दो। लोगों को लोन ज़्यादा दो तो आपके आपके पास पैसा भी ज़्यादा होना चाहिए और आपको इंटरेस्ट रेट भी कम रखना पड़ेगा, तो लोग लोन ज़्यादा लेंगे तो ये पैसा अल्टीमेटली बढ़ेगा लोगों के पास। तो ये इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए C R R S L R का इस तरीके से यूज़ किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो I think आपको समझ में आया होगा। ओके, हमारा नेक्स्ट टूल है repo rate. Repo rate repo rate के माध्यम से आरबीआई किस तरीके से इन्फ्लेशन को कंट्रोल करता है उसको समझता है। तो सबसे पहले तो रेपो को है ना रीपर्चेस एग्रीमेंट भी बोला जाता है। रेपो को रीपर्चेस एग्रीमेंट भी बोला जाता है। अभी ये रीपर्चेस एग्रीमेंट क्या होता है इसके बारे में समझते हैं। सबसे पहले तो एक एग्जांपल लेता हूँ कि फॉर एग्जांपल कोई बैंक के पास डिपॉजिट है ना सौ करोड़ रुपया की है। डिपॉजिट कितनी है? सौ करोड़ रुपया की। उसके पास अभी उसको इसमें से फॉर एग्जांपल अगर C R R four percent होगा तो उसको सी आर आर कितना मेंटेन रखना पड़ेगा? चार करोड़। अगर एस एल आर अट्ठारह परसेंट होगा तो उसको एस एल आर कितना मेंटेन करना पड़ेगा? अठारह करोड़। और अभी उसने सी आर आर और एस एल आर अठारह और चार करोड़ मेंटेन कर दिया है तो उसके पास अभी लोन देने के लिए पैसा कितना बचा है? सेवेंटी एट करोड़। लेकिन बैंक सोचती है कि भाई ये सेवेंटी एट करोड़ की लोन तो जानी नहीं वाली है मेरे से, तो क्यों ना मैं उसमें से कुछ पैसा और कोई जगह पे इन्वेस्टमेंट कर लूँ। तो यहाँ पे बैंक अठहत्तर करोड़ की जगह पे लोन में घुमाने की जगह पे क्या करती है कि एडिशनल गवर्नमेंट सिक्योरिटी परचेस कर लेती है। एडिशनल गवर्नमेंट सिक्योरिटी परचेस कर लेती है। और additional government security for example उसने आठ करोड़ की परचेस की। अभी ये ये मैंने एडिशनल क्यों लिखा, क्योंकि आपको पता है कि भाई एस एल आर के अंदर बैंक क्या मेंटेन करता है, अपनी वो डिपॉजिट के जो लिक्विड फॉर्म में हो। और लिक्विड फॉर्म में एक और चीज़ होती है गवर्नमेंट सिक्योरिटी और ट्रेजरी बिल। अभी गवर्नमेंट सिक्योरिटी किसको बोला जाता है कि जब सरकार को एक साल से ज़्यादा के लिए पैसा, एक साल से ज़्यादा समय के लिए पैसे की रिक्वायरमेंट होती है तो वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी लॉन्च करती है। जब सरकार को एक साल से कम समय के लिए पैसे की रिक्वायरमेंट होती है तो वो ट्रेजरी बिल इशू करती है। तो जब सरकार ये इशू करती है तब उसके अंदर इन्वेस्टमेंट कौन करता है? बैंक, कोई भी एक व्यक्ति भी कर सकता है, कोई संस्था भी कर सकती है। तो बैंक के पास इस तरीके से गवर्नमेंट सिक्योरिटी आती है, तो उसमें से कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटी उसको एस एल आर मेंटेन करने के लिए रखनी पड़ती है। और यहाँ पे एडिशनल गवर्नमेंट सिक्योरिटी वो परचेस कर रहा है क्योंकि उसको एक इनकम आती रहे, क्योंकि गवर्नमेंट सिक्योरिटी के ऊपर लिखा होता है कि फॉर एग्जांपल आप एक साल के लिए सरकार के अंदर इन्वेस्टमेंट करोगे ना तो आपको एक साल के अंदर आठ परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, तो बैंकों को यहाँ पे इंटरेस्ट मिलता है सिंपल, तो इसके लिए वो परचेस करती है। तो उसने एडिशनल गवर्नमेंट सिक्योरिटी आठ करोड़ की परचेस कर ली, तो अभी मुझे बताओ उसके पास लोन देने के लिए कितना पैसा बचा, seventy crore rupees. Seventy crore rupees उसके पास लोन देने के लिए पैसा बचा। अभी उसके पास पैसा बचा है सेवेंटी करोड़ रुपीस का, लेकिन आए मुकेश भाई अंबानी। मुकेश भाई अंबानी आए और बैंक को बोला कि भाई मुझे अस्सी करोड़ रुपए की लोन चाहिए, अस्सी करोड़ रुपए की लोन चाहिए, लेकिन बैंक के पास कितना पड़ा है, सेवेंटी करोड़। कितना पैसा कम पड़ रहा है, टेन करोड़ रुपीस। अभी टेन करोड़ रुपीस पैसा कम पड़ रहा है और बैंक को पता है कि भाई मुकेश भाई अंबानी तो बहुत ही अच्छे कस्टमर है, उनका रीपेमेंट तो हो गई, ये तो हमारे लिए एक इनकम का सोर्स है, तो हम उनको जाने तो नहीं दे सकते। तो बैंक ऐसी सिचुएशन में क्या करती है, तो उसने जो ये आठ करोड़ की जो एडिशनल गवर्नमेंट सिक्योरिटी ली थी ना फ्रेंड्स, वो सबसे पहले वो आठ करोड़ की गवर्नमेंट सिक्योरिटी को गिरवे रखेगी। किसके पास, आरबीआई के पास। आरबीआई के पास। किसके पास, आरबीआई के पास, बराबर ना। ये आठ करोड़ की गवर्नमेंट सिक्योरिटी वो कहाँ पे रखती है गिरवे, आरबीआई के पास। और आरबीआई को बोलती है कि भाई मैं आपके पास ये आठ करोड़ की गवर्नमेंट सिक्योरिटी गिरवे रख रहा हूँ और मुझे उसके बदले में आप आठ करोड़ रुपया कैश में दीजिए, क्योंकि मुझे कहाँ पे प्रोवाइड करने हैं, ये मुकेश भाई अंबानी को प्रोवाइड करना है, बराबर ना। वैसे उनको देने हैं दस करोड़ रुपया देने का बाकी है, लेकिन मेरे पास आठ करोड़ की गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, आप गवर्नमेंट ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी गिरवे रख लो और मुझे उसके बदले में क्या दो, आठ करोड़ रुपया कैश दे दो। और ये जो आपले की जाती है आ, कि बैंक गवर्नमेंट सिक्योरिटी देता है और आरबीआई पैसा देता है, और ये आपले कितने टाइम के लिए यहाँ पे ये बैंक इस इस माध्यम से कितने टाइम के लिए मैक्सिमम लोन ले सकता है आरबीआई से, फोर्टीन डेज तक। कितने टाइम तक, फोर्टीन डेज तक। मैक्सिमम एक से चौदह दिन के लिए यहाँ पे लोन ली जाती है। आरबीआई के पास गवर्नमेंट सिक्योरिटी गिरवे रख के आरबीआई के पास से कैश लिया जाता है, बराबर ना। और ये ये सब जो रेट के ऊपर किया जाता है उस रेट को क्या बोलते हैं, रेपो रेट बोलते हैं, बराबर ना। और यहाँ पे रीपर्चेस एग्रीमेंट क्यों बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये एसबीआई बैंक है, वो एसबीआई बैंक आरबीआई को बोलती है कि भाई मैं आपको ये चौदह दिन के लिए आठ करोड़ की गवर्नमेंट सिक्योरिटी आपके पास गिरवे रख रहा हूँ, मैं चौदह दिन के बाद आऊँगा और आपको ये रेपो रेट के ऊपर ये आठ करोड़ रुपया वापस करवा दूंगा और आपको मुझे उसके बदले मेरी गवर्नमेंट सिक्योरिटी आपको वापस करनी पड़ेगी, बराबर ना। तो मतलब रीपर्चेस एग्रीमेंट होता है मैक्सिमम चौदह दिन का, राइट। तो I think आपको इस रेपो रेट के अंदर समझ में आया। रेपो रेट के अंदर अगर आपको लोन लेनी है कोई भी बैंक को, तो वो क्या करना पड़ता है, उसके पास जो एडिशनल गवर्नमेंट सिक्योरिटी है उसको वो गिरवे रख सकता है आरबीआई के पास, बराबर ना। ओके, तो I think आपको रेपो रेट समझ में आया होगा। अगर टूल नंबर फोर की बात करूँ तो टूल नंबर फोर है marginal standing facility rate. Marginal standing Facility rate. ये एम एस एफ रेट क्या होता है उसको अगर मैं शॉर्ट में बात करूँ तो ये एम एस एफ रेट बोला जाता है, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट। तो अगर मैं वही एग्जांपल वापस लिखूँ कि बैंक के पास कितने पैसे पड़े थे, सौ करोड़ रुपीस, बराबर, और उसमें से सी आर आर कितना मेंटेन रखा है, फोर, एस आर आर कितना मेंटेन रखा है, अठारह। तो लोन देने के लिए उसके पास कितने पैसे पड़े थे, सेवेंटी एट। लेकिन उसने एडिशनल गवर्नमेंट सिक्योरिटी को परचेस कर लिया। एडिशनल गवर्नमेंट सिक्योरिटी कितना परचेस किया, एट करोड़ रुपीस का। तो अभी उसके पास लोन देने के लिए कितना पैसा पड़ा है, सेवेंटी करोड़ रुपीस। और मुकेश भाई कितना पैसा लेने के लिए आए थे, अस्सी करोड़ रुपीस। उसमें से मुकेश भाई को हमने सेवेंटी करोड़ की लोन तो दे दी, उसके अलावा आठ करोड़ का बंदोबस्त हमने कहाँ से किया, ये एडिशनल गवर्नमेंट सिक्योरिटी गिरवे रख के आर बी आई के पास, राइट। कौन से रेट के ऊपर, रेपो रेट के ऊपर। लेकिन अभी बाकी का दो करोड़ का क्या होगा, तो बाकी के दो करोड़ की यहाँ पे आ, कैसे कैसे बंदोबस्त किया जाएगा बैंक के द्वारा। तो यहाँ पे बैंक अभी क्या करेगी, उसने अपनी एडिशनल गवर्नमेंट सिक्योरिटी तो बेच दी जिसने जिसके अंदर उसने इन्वेस्टमेंट किया था। अभी बैंक किसका सहारा लेगी, ये एस एल आर का। एस एल आर के अंदर भी आपको पता है कि फ्रेंड्स बैंक क्या रखती है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी। तो अभी एस एल आर के अंदर जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी पड़ी है वो उसको गिरवे रख के आर बी आई के पास से लोन लेगी। आर बी आई उसको फॉर एग्जांपल ये दो करोड़ रुपए की उसने गवर्नमेंट सिक्योरिटी एस एल आर वाली यहाँ पे गिरवे रख के आर बी आई के पास से दो करोड़ रुपया लिए, और ये मैक्सिमम कितने दिन के लिए ले सकता है, ये भी फोर्टीन डेज के लिए ले सकता है मैक्सिमम, राइट। और ये जो रेट के ऊपर लिया जाता है उस रेट को क्या बोला जाता है, एम एस एफ रेट। और M S F rate always repo rate से, for example repo rate X percent हो तो एम एस एफ रेट कितना होगा, रेपो रेट से पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा होता है, पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा होता है। तो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट क्या होती है कि जो रेट के ऊपर बैंक आर बी आई से लोन लेती है और कौन सी गवर्नमेंट सिक्योरिटी को गिरवे रख के, जो एस एल आर के अंदर उसने मेंटेन रखी है उस गवर्नमेंट सिक्योरिटी को गिरवे रख के जो रेट के ऊपर लोन लिया जाता है उसको एम एस एफ रेट बोलते हैं, बराबर ना। अभी एम एस एफ रेट जब भी बहुत ही एक, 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 एकदम इमरजेंसी सिचुएशन होती है, एकदम क्रिटिकल सिचुएशन होती है, तभी उस रेट के ऊपर बैंक लोन लेती है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर बैंक को लोन लेने से दो नुकसान है, एक तो इंटरेस्ट रेट ज़्यादा भरना पड़ता है, उसके अलावा अगर वो एस एल आर वाली गवर्नमेंट सिक्योरिटी को गिरवे रख के लोन लेगा तो उसको एस एल आर मेंटेन न करने की पेनल्टी भी भरनी पड़ेगी, राइट। तो यहाँ पे बैंक को दो नुकसान होते हैं। तो जब कोई इमरजेंसी सिचुएशन होती है तभी वो एम एस एफ का यूज़ करके आर बी आई के पास से लोन लेता है। ओके फ्रेंड्स, बराबर। तो समझ में आया रेपो रेट और एम एस एफ के बीच में डिफरेंस क्या है। ओके चलो नेक्स्ट, हमारा नेक्स्ट टूल है tool number five, bank rate. Bank rate, अभी बैंक रेट क्या होता है? तो हमने देखा कि भाई अगर हमको रेपो रेट से लोन लेना है, एम एस एफ से लोन लेना है बैंकों को, तो वो मैक्सिमम कितने दिन के लिए मिलता है? फोर्टीन डेज़ के लिए मिलता है। लेकिन अगर बैंक रेट्स बैंक रेट में फ़ायदा क्या है कि अगर बैंक इस बैंक रेट के ऊपर से आर बी आई के पास लोन लेता है तो उसको फोर्टीन डेज़ से ज़्यादा अगर लोन लेनी है तब वो बैंक रेट का यूज़ कर सकता है। मतलब अगर लंबे टाइम के लिए अगर बैंकों को लोन चाहिए आर बी आई से तो कौन से रेट का यूज़ करता है? बैंक रेट का। अभी यहाँ पे आपको पता है कि भाई रेपो रेट और एम एस एफ के अंदर अगर बैंक बैंक को लोन चाहिए थी तब बैंक गिरवे क्या रखता था? गवर्नमेंट सिक्योरिटी और ट्रेजरी बिल, जो गवर्नमेंट के द्वारा इशू किया जाता है, राइट। जब गवर्नमेंट को पैसे की ज़रूरत पड़ती है एक साल के लिए, कम कम समय के लिए, तो वो ट्रेजरी बिल लॉन्च करता है। और जब एक साल के लिए ज़्यादा पैसे ज़्यादा समय के लिए पैसे की रिक्वायरमेंट होती है तो वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी लॉन्च करता है। तो रेपो रेट और एम एस एफ में अगर लोन लेना है इस रेट के ऊपर तो बैंकों को आर बी आई के अंदर क्या जमा करवाना पड़ता है? गवर्नमेंट सिक्योरिटी और ट्रेजरी बिल। और वो भी कितने दिन के लिए लोन मिलती है? फोर्टीन डेज़ के लिए। लेकिन बैंक रेट के अंदर अगर आपको लोन लेना है तो ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी ट्रेजरी बिल भी चलता है, उसके अलावा कॉरपोरेट बॉन्ड्स भी चलते हैं। बैंकों के पास कॉरपोरेट बॉन्ड्स होते हैं, डिबेंचर्स होते हैं, राइट, कॉमर्शियल पेपर्स होते हैं। तो ये सभी चीज़ की जो जहाँ पे बैंक ने इन्वेस्टमेंट करके रखा है और इसके पास पड़ी है, वो सभी चीज़ को गिरवे रख के यहाँ पे वो बैंक रेट के माध्यम से लोन ले सकती है मोर देन फोर्टीन डेज़ के लिए बैंक रेट के माध्यम से। तो actually repo rate one two thousand के साल में इंट्रोड्यूस किया गया, तो उसके पहले बैंक रेट के माध्यम से ही बैंक आर बी आई से लोन लेती लोन लेती थी। लेकिन रेपो रेट के आने के बाद बैंक रेट से बहुत ही कम अमाउंट में लोन लिया जाता है आर बी आई से, राइट। लेकिन अभी बैंक रेट का मैक्सिमम यूज़ है ना एज अ पेनल्टी रेट होता है। पेनल्टी रेट कैसे कि फॉर एग्जांपल बैंक ने सी आर आर मेंटेन नहीं किया। फॉर एग्जांपल बैंक ने बैंक को मेंटेन करना था चालीस करोड़ सी आर आर, चालीस करोड़ सी आर आर मेंटेन करना था, उसकी जगह पे उसने थर्टी करोड़ सी आर आर ही मेंटेन किया है, तो बाकी के टेन करोड़ सी आर आर के ऊपर पेनल्टी लगेगी। अभी पेनल्टी कौन से रेट के ऊपर लगेगी? बैंक रेट के ऊपर। Bank rate plus X percent, bank rate plus X percent की पेनल्टी लगेगी। मतलब बैंक रेट फॉर एग्जांपल अभी फाइव पॉइंट सिक्सटी फाइव चल रहा है, five point sixty five percent चल रहा है, तो five point sixty five percent plus one percent मतलब six point sixty five percent यहाँ पे दस करोड़ के ऊपर इतना इंटरेस्ट बैंक को देना पड़ेगा, तब भी उसका ये सी आर आर वापस से मेंटेन होगा। तो यहाँ पे अल्टीमेटली मैं कहना क्या चाहता हूँ कि पेनल्टी रेट अभी अगर आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि कौन से रेट के ऊपर से पेनल्टी लगाई जाती है बैंकों के ऊपर, तो बैंक रेट को रेफरेंस रख के, बराबर ना। तो यहाँ पे एक्स परसेंट की जो वैल्यू है ना वो सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करती है कि भाई सिचुएशन कैसी है, बराबर ना। ओके, अगर मैं टूल नंबर सिक्स की बात करूँ तो टूल नंबर सिक्स क्या है? Reverse repo rate.
राइट। तो अभी रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, तो the rate at which the rate at which banks park their surplus money with R B I. R B I के पास जो रेट के ऊपर बैंक अपने सरप्लस मनी को डिपॉजिट करवाता है उस रेट को रिवर्स रेपो रेट बोला जाता है। और यहाँ पे यहाँ पे बैंक, फॉर एग्जांपल एक बैंक है और एक आरबीआई है। बैंक के पास सरप्लस डिपॉजिट पड़ी है तो वो आरबीआई के अंदर जमा करवा रहा है, तो आरबीआई उसको अपने डिपॉजिट के ऊपर एक तो ब्याज भी देगा, इंटरेस्ट रेट भी देगा, और उसके अलावा आरबीआई अपने पास जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है ना और ट्रेजरी बिल है वो भी बैंक के पास गिरवे रखता है, राइट। तो नॉर्मली ये रिवर्स रेपो रेट का यूज़ बैंकों के द्वारा क्यों किया जाता है? अपने एस एल आर को मेंटेन करने के लिए। फॉर फॉर एग्जांपल कोई बैंक को पता है कि भाई मैं इस टाइम ये महीने एस एल आर मेंटेन नहीं कर पाऊंगा, तो वो क्या करता है कि अपने पास जो डिपॉजिट पड़ी होती है वो डिपॉजिट को कहाँ पे जमा करवाता है? आरबीआई के पास, और आरबीआई उसके बदले में उसको क्या देगा? गवर्नमेंट सिक्योरिटी और ट्रेजरी बिल गिरवे रखता है। ये भी मैक्सिमम फोर्टीन डेज के लिए होता है और उसके बदले में आरबीआई उसको इंटरेस्ट भी प्रोवाइड करता है, राइट। तो ये रिवर्स रेपो रेट है, बराबर ना, ओके। अभी रिवर्स रेपो रेट जैसा ही एक दूसरा इंस्ट्रूमेंट भी लॉन्च किया गया है, स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी रेट। अभी रिवर्स रेपो रेट और एस डी एफ के बीच में डिफरेंस क्या है वो देखते हैं। टूल नंबर सेवन क्या है? S D F, standing deposit facility rate, standing deposit facility rate. अभी रिवर्स रेपो रेट के अंदर क्या था कि भाई बैंक के पास पैसा पड़ा था, सरप्लस पैसा, वो आरबीआई के पास उसने जमा करवा दिया, राइट। और आरबीआई उसके बदले में उसको क्या देगा? एक तो रेट ऑफ इंटरेस्ट तो प्रोवाइड करेगा ही, और उसके अलावा उसको गवर्नमेंट सिक्योरिटी और ट्रेजरी बिल भी देना, गिरवे रखना पड़ता था। गवर्नमेंट सिक्योरिटी और ट्रेजरी बिल भी गिरवे रखना पड़ता था रिवर्स रेपो रेट के अंदर लोन लेने के लिए। बैंक ने फॉर एग्जांपल सौ करोड़ रुपया आरबीआई के पास रखा डिपॉजिट, तो आरबीआई को एक तो सौ करोड़ के ऊपर रेट ऑफ इंटरेस्ट भी प्रोवाइड करवाना पड़ेगा और सौ करोड़ के इक्विवेलेंट गवर्नमेंट सिक्योरिटी और ट्रेजरी बिल भी बैंक के अंदर गिरवे रखनी पड़ती थी। क्योंकि रिवर्स रेपो रेट का यूज़ ही बैंक उसके लिए करते थे कि भाई अपने एस एल आर उसको मेंटेन नहीं रख, रखा जा रहा है उससे, तो वो एस एल आर को मेंटेन करने के लिए गवर्नमेंट सिक्योरिटी उसको चाहिए, तो वो अपने पास की जो एक्स्ट्रा डिपॉजिट है वो आरबीआई के अंदर जमा करवाता है और उसके बदले में आरबीआई के पास से ये गिरवे रखवाता है। लेकिन आरबीआई ने देखा भाई कोविड के टाइम पे बैंक्स ये इंस्ट्रूमेंट का रिवर्स रेपो रेट का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रही है, राइट, तो इसके लिए उसने एक, एक नई फैसिलिटी बनाई, क्योंकि अभी बैंक्स क्या करती थी कि कोविड के टाइम पे देखो बैंक्स की लोन तो जा नहीं रही थी, राइट। तो बैंक का एक इनकम का सोर्स क्या बन गया था कि भाई फॉर एग्जांपल कस्टमर उसके पास तीन परसेंट के ऊपर डिपॉजिट रखवाते हैं सेविंग अकाउंट के अंदर। फॉर एग्जांपल बैंक कस्टमर को सेविंग अकाउंट के ऊपर डिपॉजिट रखने पे कितना ब्याज देता है, थ्री परसेंट। और वही डिपॉजिट अगर वो बैंक आरबीआई के अंदर जमा कर ले तो RBI रिवर्स रेपो रेट रखा था three point thirty five percent, तो बैंक को यहाँ पे पॉइंट थर्टी फाइव परसेंट का फ़ायदा हो जाता है, right, point thirty five percent का फ़ायदा हो जाता है। तो अगर बैंकों की लोन नहीं जाती है तो बैंक क्या करती है कि वो पैसा है ना वो आरबीआई में जमा करवा देता है, और आरबीआई को फिर उस उसके बदले में क्या देना पड़ता है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी ट्रेजरी बिल गिरवे रखना पड़ता है। और यहाँ पे बैंकों को बैंक आरबीआई के अंदर डिपॉजिट करे उससे आरबीआई को कोई ऐतराज़ नहीं होता, लेकिन आरबीआई को उसके बदले में गवर्नमेंट सिक्योरिटी ट्रेजरी बिल गिरवे रखनी पड़ती है, उसमें आरबीआई को ऐतराज़ होता है, क्योंकि ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी ट्रेजरी बिल है ना एसबी आरबीआई की असेट होती है। जितना गवर्नमेंट सिक्योरिटी आरबीआई के पास ज़्यादा होता है उतनी वो ज़्यादा नोट भी प्रिंट कर सकता है, उसकी स्ट्रेंथ होती है, राइट। तो कोविड की सिचुएशन में आपको पता है कि फ्रेंड्स की आ, पैसा सर्कुलेट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट बन गया था। तब आरबीआई ने क्या बोला कि भाई अभी मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी इनको दे दूंगा, बैंक्स को दे दूंगा, तो मेरे पास रहेगी ही नहीं। अब जितनी मेरे पास गवर्नमेंट सिक्योरिटी कम रहेगी तो मैं उतना नोट कम प्रिंट कर पाऊंगा। तो इसके लिए उसने एक नया इंस्ट्रूमेंट लॉन्च किया, स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी रेट, जो एकदम रिवर्स रेपो रेट जैसा ही काम करता है, जहाँ पे बैंकों को आरबीआई के अंदर पैसा रखना है लेकिन आरबीआई उनके पास गवर्नमेंट सिक्योरिटी ट्रेजरी बिल गिरवे नहीं रखती है, मात्र रेट ऑफ इंटरेस्ट ही देती है, राइट। तो आरबीआई का यहाँ पे जो मसला था कि गवर्नमेंट सिक्योरिटी उसकी अपना जो एसेट है वो कम ना हो जाए, इसके लिए उसने स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी लॉन्च की। I think आपको इसमें अंदर समझ में आया होगा। तो अभी जो एस डी एफ है ना, अभी जो एस डी एफ है वो अगर मैं अभी की बात करूँ तो फाइव पॉइंट फोर्टी परसेंट, ये जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बिठाई गई थी तो यहाँ पे एस डी एफ अभी फाइव पॉइंट फिफ्टीन परसेंट रखा गया है और रिवर्स रेपो रेट अभी है ना three point thirty five percent चला है तक चल रहा है। अभी five point fifty percent S D F और reverse repo rate three point thirty five percent क्यों रखा गया है? दोनों का काम तो सेम है, लेकिन यहाँ पे आरबीआई क्या बोल रहा है कि अगर कोई बैंक को गवर्नमेंट सिक्योरिटी चाहिए अपने डिपॉजिट के बदले में तो उसको इस रेट के ऊपर इंटरेस्ट मिलेगा, और अगर कोई बैंक को मात्र खाली पैसा ही रखना है, उसको गवर्नमेंट सिक्योरिटी नहीं चाहिए, तो उसको इस रेट के ऊपर पैसा मिलेगा। तो यहाँ पे मुझे बताओ बैंक बैंक दोनों में से कौन सा पसंद करेगी? ये वाला पसंद करेगी, ज़्यादा रेट वाला, राइट। तो यहाँ पे आरबीआई की गवर्नमेंट सिक्योरिटी मेंटेन रह जाएगी। ओके, तो ये पॉइंट से यहाँ पे ये एस डी एफ लॉन्च किया गया था। ओके फ्रेंड्स, तो I think आपको ये पूरी जो पॉलिसी रेट्स है, repo rate, S L R, C R R, bank rate, reverse repo rate, right, M S F, ये सभी रेट्स के अंदर पता चला होगा फ्रेंड्स। ओके।
तो अभी ये जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बैठी थी, बराबर ना, इसने कुछ रेट्स के अंदर इंक्रीमेंट किए हैं। तो अभी repo rate five point forty percent बढ़ाया गया है, फाइव पॉइंट फोर्टी परसेंट कर दिया है। एस डी एफ कितना किया है, five point fifteen percent. Marginal standing facility कितना किया है, five point sixty five percent, right. उसके अलावा बैंक रेट कितना है, कितना किया है, five point sixty five percent. C R R कितना किया है, फोर पॉइंट फिफ्टी परसेंट और एस एल आर कितना रखा है, एटीन परसेंट। एक बात ध्यान रखना फ्रेंड कि जितना रेपो रेट होता है ना, repo rate for example X percent है, तो उससे मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी है ना X percent plus zero point पच्चीस परसेंट ज़्यादा होता है। तो अभी repo rate for example five point forty percent है, फाइव पॉइंट फोर्टी परसेंट है रेपो रेट, तो अभी मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी कितना होगा, five point forty percent plus point twenty five percent, मतलब फाइव पॉइंट सिक्सटी फाइव परसेंट। और स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी है ना ऑलवेज रेपो रेट से एक्स परसेंट से minus point twenty five percent कम होता है, राइट। तो ये फाइव पॉइंट फोर्टी परसेंट है तो minus point twenty five percent कितना हो जाएगा, फाइव पॉइंट फिफ्टीन परसेंट। उसके अलावा जो एम एस एफ होता है ना वही बैंक रेट होता है, तो बैंक रेट और एम एस एफ कितना है अभी फाइव पॉइंट सिक्सटी फाइव percent. तो ये आपको रेट्स याद रखने जो हर दो महीने चेंज हो गए फ्रेंड्स, बराबर ना, ओके। उसके अलावा आर बी आई की इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने एक प्रिडिक्शन भी किया है कि दो हज़ार बाईस तेईस जो जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें इन्फ्लेशन कितना रहेगा, सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट, और जी डी पी ग्रोथ कितना होगा हमारा सेवन पॉइंट टू परसेंट। तो I think आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स, ओके। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स क्लाउड सीडिंग के ऊपर। क्लाउड सीडिंग कि अभी recently U A E, which is located in the one of the hottest and driest region on the earth, has been leading the effort to seed the clouds and increase the precipitation, which remains at less than hundred millimeters a year on the average. अभी रिसेंटली यू ए ई के द्वारा क्लाउड सीडिंग किया गया। क्लाउड सीडिंग के अंदर एक्चुअली क्लाउड को सीड किया जाता है और प्रेसिपिटेशन की प्रोसेस इंक्रीज की जाती है। अभी यू ए ई एक ऐसा रीजन है कि जहाँ पे एक साल के अंदर हंड्रेड मिलीमीटर से कम बारिश होती है, तो ऐसे रीजन के अंदर आर्टिफिशियल रेन कर, प्रोड्यूस करने के लिए यहाँ पे क्लाउड सीडिंग किया गया है। अभी क्लाउड सीडिंग कैसे किया जाता है उसके बारे में बात करते हैं। क्लाउड सीडिंग अगर मैं बात करूँ कि cloud seeding is a process of spreading the either dry ice और मोर कॉमनली सिल्वर आयोडाइड। सबसे सामान्य तरीके से अगर क्लाउड सीडिंग करना है तो सिल्वर आयोडाइड का यूज़ किया जाता है, या तो फिर आप ड्राई आइस का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे सिल्वर आयोडाइड या तो फिर ड्राई आइस वो क्लाउड के अपर पार्ट के ऊपर यहाँ पे आ, उसको स्प्रे किया जाता है to simulate the precipitation process and form the rain. Cloud seeding uses the planes, यहाँ पे एयरक्राफ्ट का यूज़ किया जाता है to spray the clouds with the chemicals to condense the smaller particles into the larger rain droplets.
Cloud seeding increases the rainfall rates by approximately ten to thirteen percent per year and cloud seeding operations cost much less than the desalination process, बराबर ना। हाँ देखो फ्रेंड्स, क्लाउड सीडिंग कैसे किया जाता है कि एक एयरक्राफ्ट जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक एयरक्राफ्ट जा रहा है क्लाउड के ऊपर से और वो क्या स्प्रे कर रहा है, सिल्वर आयोडाइड को, बराबर ना। तो यहाँ पे सिल्वर आयोडाइड एक केमिकल है, वो जो क्लाउड के अंदर जो वाटर पार्टिकल्स है उसके अंदर कंडेंसेशन प्रोसेस एकदम स्पीडी बनाएगा, तो ज़्यादा उसका जल्दी कंडेंसेशन होगा, तो कंडेंसेशन होने से वो वाटर पार्टिकल्स बड़े बनते हैं और बड़े बनते हैं तो वो वेट क्रिएट करते हैं और वो वेट क्लाउड के ऊपर आता है, क्लाउड अगर सहन नहीं कर पाएगा तो क्लाउड फटता है और बारिश गिरती है। तो ये पूरा प्रिंसिपल है, वो किस तरीके से काम होता है, बराबर ना। तो it is a traditional method of rain making जो नाइनटीन फोर्टी से ये यूज़ किया गया है और अभी वो रिसेंटली कहाँ पे यूज़ किया गया है, यू ए ई के अंदर, बराबर ना, सिल्वर आयोडाइड को स्प्रे करने का, बराबर ना। क्लाउड सीडिंग बेसिकली तीन टाइप के होते हैं, एक तो hygroscopic cloud seeding, static cloud seeding और dynamic cloud seeding. Hygroscopic cloud seeding क्या होता है कि डिस्पर्सिस सॉल्ट्स, सॉल्ट को डिस्पर्स किया जाता है थ्रू the flares और explosive in the lower portion of the cloud. यहाँ पे हाइड्रोस्कोपिक क्लाउड को क्लाउड सीडिंग के अंदर सॉल्ट को डिस्पर्स किया जाता है lower portion of the cloud के अंदर, किस तरीके से फ्लेयर का यूज़ करके या तो फिर एक्सप्लोसिव का यूज़ कर यूज़ करके। ये सॉल्ट क्या करता है, salt grows in the size as a water joins with them, कि सॉल्ट के साथ जब वाटर ज्वाइन होगा तो उनकी साइज़ ग्रो होती है, फिर वो ज़्यादा बड़ी साइज़ होने पे क्या होता है, उसका वेट ज़्यादा हो जाता है, फिर क्लाउड सहन नहीं कर पाता तो वो रेन के तरीके से फिर नीचे डाउनफॉल होता है। अगर मैं स्टेटिक क्लाउड सीडिंग की बात करूँ तो it involves spreading a chemical like silver iodide into the clouds. ये जो अभी यू ए ई के अंदर किया गया वो स्टेटिक क्लाउड सीडिंग है। The silver iodide provides a crystal around which moisture can be condense, right. तो ये स्टेटिक क्लाउड सीडिंग है। डायनेमिक क्लाउड सीडिंग के अंदर क्या होता है कि डायनेमिक्स, अभी देखो हर एक क्लाउड के अंदर वाटर, वाटर पार्टिकल्स होते हैं, लेकिन वाटर पार्टिकल्स अगर बहुत अलग अलग छुटे छवाए अगर जो होते हैं तो उनको अगर अगर उनके बीच में हम जगह कम कर लें तो वो जल्दी जल्दी से कंडेंस होके ड्रॉपलेट बनाते हैं और फिर ड्रॉपलेट बना के फिर वो क्लाउड के ऊपर वेट क्रिएट करते हैं, फिर क्लाउड फटता है और रेन प्रोड्यूस होता है। तो अगर हम किसी तरीके से वाटर पार्टिकल्स के बीच में जगह कम कर लें तो ये चीज़ हम अचीव कर सकते हैं। तो यहाँ पे डायनेमिक क्लाउड सीडिंग के अंदर वाटर पार्टिकल्स के ऊपर प्रेशर किया गया प्रेशर किया जाता है, बराबर ना। तो it is aims to boost the vertical air currents which increase the more water to pass through the clouds and translating into the more rain. ये डायनेमिक क्लाउड सीडिंग होता है। तो तीन टाइप्स के क्लाउड सीडिंग होते हैं, बराबर ना।
ये क्लाउड सीडिंग की एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ पे होती है? तो it creates a rain providing the relief to the drought stricken areas. और इसी तरीके का एक प्रोजेक्ट कर्नाटका के अंदर भी हुआ था दो हज़ार सत्रह के अंदर, प्रोजेक्ट वर्षाधारी के अंडर में। उसके अलावा इसका हम यूज़ पावर जनरेशन के अंदर भी किया जा सकता है। तो ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के अंदर तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए जो पानी चाहिए उसको पानी को कहाँ से लाया जा रहा है? क्लाउड सीडिंग से, राइट, ओके। फिर वाटर पोल्यूशन कंट्रोल को यहाँ पे आ, कम करने के लिए भी क्लाउड सीडिंग का यूज़ होता है, क्योंकि cloud seeding can help to maintain the minimum summer flows of the rivers and dilute the impact of the treated waste water discharges from the municipalities and industries, बराबर ना। तो क्लाउड सीडिंग की वजह से क्या होता है कि पानी रहेगा रिवर्स के अंदर, राइट। पानी जितना ज़्यादा रहता है तो उसका फ्लो भी कम रहता है, क्योंकि अगर एक एक रीजन ऐसा है कि जहाँ पानी बिल्कुल नहीं है, एक रीजन ऐसा है कि जहाँ पानी बहुत सारा है, तो पानी कहाँ से कहाँ जाएगा, बराबर ना। ज़्यादा पानी है वहाँ से कम पानी तरफ वाली डायरेक्शन में जाएगा। तो अगर पानी ही पानी सब जगह पे होगा तो यस जो समर फ्लो होता है वो कम होता है। और ये कम होने की वजह से कि जो फॉर एग्जांपल जो इंडस्ट्रियल एरिया है वहाँ का पानी तो दूषित हो ही चुका है, तो ये दूषित पानी और ज़्यादा दूर तक और दूसरी जगह पे नहीं जाएगा कि जहाँ पे इंडस्ट्रीज़ नहीं है, तो वहाँ पे वाटर पोल्यूशन कंट्रोल हो सकता है, ओके। उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी बहुत हैं। पोटेंशियल साइड इफेक्ट्स कौन कौन से हैं? तो कि केमिकल यूज़ किया गया क्लाउड सीडिंग के अंदर, तो वो potentially harmful to the plants, animals, people और the environment, right. उसके अलावा एबनॉर्मल वेदर पैटर्न्स भी क्रिएट कर सकता है, ये कॉस्टली भी है और पॉल्यूशन भी क्रिएट कर सकता है, क्योंकि अगर ड्राई आइस का यूज़ किया तो ड्राई आइस अगर वो इवोपरेट होगा तो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करता है, तो वो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ा सकता है, बराबर ना, ओके। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स, अभी रिसेंटली एक एक्सरसाइज कैरी आउट की गई, साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज, और एक्सरसाइज का नाम क्या है? साइनर्जी। और ये एक्सरसाइज को डिज़ाइन किसके द्वारा किया गया है? Computer emergency response team C E R T India के द्वारा, राइट। और ये डिज़ाइन क्यों किया गया है? For the thirteen countries as a part of the international counter ransomware initiative. अब ये रैंसमवेयर क्या होता है? ये रैंसमवेयर एक तरह का मालवेयर है कि यहाँ पे क्या होता है कि हैकर्स जो बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस होती है ना, उसके जो डिवाइसेस होते हैं उसको हैक कर लेते हैं और वो अथॉरिटी को बोलते हैं कि भाई अगर आपको इस डिवाइस के अंदर जो हमने डेटा चोरी कर लिया है, अगर वो डेटा आपको वापस चाहिए तो आपको हमको रैंसम पे करना पड़ेगा। अगर आप रैंसम पे करोगे तभी हम आपके आपके डेटा को वापस करेंगे। तो इसको ये इस टाइप के मालवेयर को, इस टाइप के अटैक को रैंसमवेयर बोला जाता है। तो ये रैंसमवेयर के अगेंस्ट में किस तरीके से आप स्ट्रेटजी बना सकते हो, किस तरीके से आप इसको प्रोटेक्ट कर सकते हो, बराबर अपने डिवाइस को। तो इसके लिए एक इसके लिए अलग अलग कंट्रीज़ को ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए यहाँ पे एक एक्सरसाइज डिजाइन की गई है साइनर्जी, किसके द्वारा? Computer emergency response team India के द्वारा। इसने अभी थर्टीन कंट्रीज़ के लिए एक्सरसाइज को डिजाइन किया है, राइट। और ये इंटरनेशनल काउंटर रैंसमवेयर इनिशिएटिव के अंडर में ये एक्सरसाइज को डिज़ाइन किया गया। और ये इंटरनेशनल काउंटर रैंसमवेयर जो इनिशिएटिव है उसको लीड कौन कर रहा है? इंडिया कर रहा है। और इंडिया की तरफ से उसको कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटेरिएट, ये संस्था उसको रिप्रेजेंट कर रही है, राइट। अगर मैं साइनर्जी की बात करूँ तो साइनर्जी is एक cyber security exercise which is successfully design and conducted by the C R T India in collaboration with the cyber security agency of the Singapore. The exercise scenario was derived from the real life uh, cyber incidents in which a domestic level ransomware incident escalates to the global cyber security crisis. बराबर ना। अल्टीमेटली ये जो रैंसमवेयर इफेक्ट होता है, जो मालवेयर का uh, जो इफेक्ट होता है और कोई पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर, उसका जो डेटा चोरी हो जाता है तो उसके अगेंस्ट में किस तरीके से प्रोटेक्शन यहाँ पे दिया जाता है, इसके लिए इसके लिए कंट्रीज़ को यहाँ पे ट्रेन किया जा रहा है, राइट। तो एक सिंपल कि अभी रिसेंटली एक साइनर्जी एक्सरसाइज क्रिएट की गई है, किसके द्वारा डिजाइन की गई है? सी आर टी इंडिया के द्वारा। किसके साथ पार्टनरशिप करके? Cyber security agency of the Singapore के साथ पार्टनरशिप करके। आ, कौन से इनिशिएटिव के अंडर में? तो इंटरनेशनल काउंटर रैंसमवेयर इनिशिएटिव के अंडर में। इसको कौन लीड कर रहा है? इंडिया लीड कर रहा है, बराबर ना। उसकी थीम क्या रखी गई थी उसके बारे में। ओके फ्रेंड्स, तो I think आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा। तो I think आपको आज की सभी न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा friends. Thank you friends, bye.